क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा maa दक्षिण कालिके नमः। प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव। Siddh Sadhak Parivar के इस चैनल में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं। साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के इस कड़ी में हम कोई साधना विधान प्रयोग टोटके नहीं देने वाले हैं, अपितु इस कड़ी में हम चर्चा करने वाले हैं एक ऐसे अमूल्य धरोहर के विषय में जिसका निर्माण Siddh Sadhak Parivar में ही संपन्न किया गया है। न जाने कितने बार इसको आजमाया गया है और इसका सुफल हमें हाथों हाथ प्राप्त हुए हैं। ऐसे ही दुर्लभ अति चमत्कारी धरोहर का नाम है शत्रु स्तम्भन चंडिका कवच। आज जब जीवन बिल्कुल असुरक्षित बन गया है, पग पग पर संकट और खतरे खड़े हैं, तो अपनी प्राण रक्षा अत्यंत आवश्यक हो जाती है। यदि किसी शत्रु अथवा किसी आकस्मिक दुर्घटना से जान का भय हो तो व्यक्ति का जीवन चाहे कितना भी धन धान्य से पूरित हो, उसका कोई भी अर्थ नहीं रहता। प्रत्येक व्यक्ति अपनी ओर से, अपनी सुरक्षा की ओर से सचोट रहता ही है, परंतु दुर्घटनाएं बिना सूचना दिए आती रहती हैं। ऐसी स्थिति में दैवी सहायता या कृपा ही एकमात्र उपाय शेष रहता है। अगर आप ज्योतिषीय दृष्टि से देखें तो दुर्घटना का कारण होता है कि अमुक व्यक्ति अमुक समय पर अमुक स्थान पर उपस्थित हो ही, परंतु ग्रहों के प्रभाव से यदि दुर्घटना किसी विशेष स्थान पर होनी ही है, परंतु यदि व्यक्ति उस विशेष क्षण में उस स्थान पर उपस्थित न होकर समय थोड़ा आगे पीछे हो जाए तो उस दुर्घटना से बच सकता है। और ग्रहों का प्रभाव ऐसा होता है कि अपने आप ही उस विशेष समय में व्यक्ति को निश्चित दुर्घटना स्थल की ओर खींचता ही है, परंतु यह दिव्य शत्रु स्तंभन Chandika Kavach को धारण करने के पश्चात, और यह कवच एक ऐसा उपाय है जो ग्रहों की इस कुप्रभाव को क्षीण कर देता है, जिसके कारण आप निश्चित शत्रु के आक्रमण से, निश्चित दुर्घटना से आपके जान को सुरक्षित कर सकें। हमसे जुड़े हुए सभी लोग, सभी गृहस्थ, सभी साधक और सन्यासी को हम यही कहेंगे, यह विशिष्ट मंत्रों से अभिमंत्रित अद्वितीय शत्रु स्तंभन Chandika Kavach को आप अवश्य धारण करें। तत्पश्चात आप देखेंगे, आप अपने शत्रुओं के ऊपर, आप अपने ग्रहों के ऊपर, आप कोई भी कितना भी शक्तिशाली कुप्रभावी शक्ति हो उसके ऊपर आप कैसे हावी होते हैं, यह निश्चित है और इसमें कोई संशय का स्थान नहीं है। जिनको यह दिव्य कवच को प्राप्त करना हो, हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। साथ में धारण विधि जो इस वीडियो में गुप्त रखा गया है उनका भी बता दिया जाएगा। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। आज के लिए इतना ही था। ओम क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नमः। प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव, प्रसन्नो वरदो भव। जय Siddh Sadhak Parivar।